आवादा में बहुत ही सुन्दर और अबबुद्घ की स्टेचू और संगला बजार में अभी कभी भी आओ संगल्या तो आझा जरूर्वर दोहना बैटने के लिए कभी भी आजمنते हैं राथ के 9 बच चुके हैं फिल भी यहां बैटनें के भी आई हैं अब मिलते है गाइस कल फोली में जालू गाइस आई वे रामपूर से आड़ें भावना करने तो अभी पहुंचुके हम सब्सक्राइब दूरी के बाद को रामपूर से हमने जर्नी स्टार्ट की आज जा रहे हम सांगला to Royal प्याइस में आपको सांगला दिखासे हो ली जा रहे आज़ा बहुत ही ज्यादा फैमसा हमाचल प्रदेश पने शांगला की direct अब जो ख़टे हम चाय पीने बदाल में मैं दिखाता हूं आपको बदाल का भी हो है अब हम रुके हैं बदाल में बिल्कुल बस के सामने हम इस बस में आया हम अब भावनगर तक हम जाएंगे वहां से हम दूस्सी गाड़ी लेंगे गाड़ी में चलो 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 शाम के बच्चों ने अच्छे और किनोरों चुक है क्रोस भाई सामने ऐसा रगड़ा रखा है भाईजी आप कैसी हिद्व में देख सकते गाईज आप बंदी ने तर से उतर ही जा रहें बस अब आपको आगे रिखांगा वी चौरह से हमारी एक फ्रेंड बैठेगी फिर उसके बाहाद इक लेंगे हम बावनगर से हमारे पास गाड़ी है अभी हम जब तक है आप कि अब हैं मुद्ध है तो अब पहुंच चुके हम पहावनगर और यहां बारिश लग चुकी है बावनगर में अब निकलते हम बावनगर में यहां पेट्रोल पाड़ी बावनगर हुआ एक निकलेंगे आगे कि लिख चुकिया और शंगला तो बहुत ज़्यादा दूर है अभी आप कैसे जाएंगे कहा रहेंगे दिखाएंगे आगे व्लॉग मे हुआ है लगते हैं सफर बहुत ही ज्यादा सुआना होगा जिस तरह सिरूर है इस बिल्कुल ब्लॉग में बने रहो अभी बहुत कुछ होना बाकी है अभी हमारा सफर रहा है रात को हम कहा जाएंगे और आपको मैं बताओं पत्थरी पत्थर आ रहे हैं यहां पर बहुत मुश्किल है कि नौर अगर आपको बता दूंकि कि नौर कि नौर आएंगे तो अपनी रिस्क में आना क्योंकि यहां पत्थर भी बहुत नीरते हैं मिलते हैं गाइस आगे तापने में वो यह है कर्चम पुल कर्चम का शांदार पुल है इसकी स्टोरी है कुछ कर्चम पुल की क्या स्टोरी है इसकी स्बंद वादर आगे यह पहुच रहे हैं यह डिवाइड करता है रोड पी और संग्ला को डिवाइड करता है रोड आगे वाला कर्चम अब थोड़ेर हम यहां से सिफ संग्ला पांच किलो मेटर रहे हैं अब लेते हैं मुमो उसके मजे जो हमने पैक किये थे बहुत ही तिष्टी मुमो और खाएंगे अब किसके मुमो खाएंगे अब डोन मानती कि मुमो मुमो अब जहांए तो कि अब हुआँ जो आए और हमारी गारी आचुके ठोकर रहनी वस अब कर दिया तो अभी ओन कर दिया यह जो पहुंच गे पर अभी पते नहीं लग रहे हैं कहां अभी फोन करना पड़ेगा किसी नहीं किसी को कोई शांगला में है तो बता दो मेरी जितने इस संग्ला वाले अभी हम आपको शंगले दिखाते हैं वह यह यह कुता उठ भी नी रहा हमने गारी लगाने उठ आज आज वह यहार इसको फरकी नहीं है यह हमारी गाड़ी यह संगला कि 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 तो हम बिल्कुल अभी संगला बजार में बेट कर रहे हैं कोई हमें आया और हमें ले जाएं देखते हैं आज हम किसके बाद जाएंगे तो व्लॉग में बने रहें और यह नाइट व्लॉग ही रहेगा जो हुली का व्लॉग है वो कल दीखेगा तो प्लीज जादा से जादा सरे शेयर कमने सिलॉग को बोस्ते गायाई नही जारा हूं नही जारा हूई कर दो समय कर दो टो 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 मौट दो इसलिक है आपकाता में सबस्क्राइब तो सांग ले आए तो एशी पारकिंगर लगाए नहीं यार इसमें तो व्लोग में तो बहुत अच्छी दिखनी की कारी इसमें बताना चाहता हूं तो अबी में पता का हूं मैं पहुंचा अपनी फैन के बास यह जूड़ बोरा है इनसान मेरा दोस्त है यह मेरे डेली व्लॉग देखती है यह इनके व्लॉक्स को जितना हो सब्सक्राइब करना बहुत अच्छे व्लॉक्स मनाते हैं तो अब बताता हूं में कहा हूं यह सर्प्राइज आपको और इतनी सेवा कर रहे हमारी पुछमत अभी मेरे साथ मोटे का था के व्लॉग नहीं देखते हैं इसकूंपता हूं आज का जो स्पेशल इनर है वह है कि यह वो शीन के आत का बनावा खाना यह है उनके कि अपना खाना दिखेंगे पहले हैं इससे कलवाते दिखेंगे हैं कुछ बोलो तो आप क्या बोला चाहते हो चोहां साब आज मेरे घर में आकर मुझे बहुत जादा अच्छा लगा इपनी सेवा इसे कितने टैंक पर मिलिया हूं से मैं इसे दो साल तीम साल चाहर साल आप जूट मुझे शाजी करके दो साल हो रहा है थपर मारूंगे उससे साल तो मिले थे हम यह बहुत जूर बोलता है दोस्तों अभी खाना खाते वे शर मारा है अभी गल्स फ्रॉम सांगला हमाली को स्पेशल आ रही है यह दो थेरे वेजिते दिल और हम थेरे राक्स अभी दिखांगे यह तेक यार भी हम खाके फ्री अब हो जाएगे अब हम चित बहुत ही अच्छी गातिदारी करी हमारी अब हो चुके रात हम भी सोते हैं और प्रीज गर्स को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और मुझे भी लाइक शेयर सब्सक्राइब करो ऐसे ही प्यार दो जादे से जादा ठीके मिलते गाइस अभी पूरी संगला की हुली अभी बाकी है गाइस वह मैं आपको अग झाल झाल